वीडियो देखने वाले सभी छोटे बड़े व्यूअर्स को मेरी ओर से प्यार भरा सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल जी, राम राम जी एंड राम राम साहब। सो दोस्तों, फिर मैं लाया हूँ एक और नया वीडियो, एक और नया topic, because this is Shri Kishan from the Pro Rider Shree. So let's start the video.
Front tyre का साइज़ है एक सौ दस सत्तर सत्रह। इसके अलावा थोड़ा ऊपर चलता है ग्रीन कलर का फ्रंट मड गार्ड। और हेडलाइट की बात करते हैं तो ट्विन आई स्टाइल में इसकी हेडलाइट है, ये देखिए कुछ इस तरीके से। और इसमें हेलोजन बल्ब आता है दोनों साइडों में, दोनों आंखों में इसके, ये देखिए कुछ इस तरीके से। और थोड़ा इसके ऊपर चलते हैं तो ये इसका नंबर प्लेट का सेटअप है और कंपनी द्वारा दिया हुआ ट्रांसपेरेंट वाइजर। ब्रेकिंग की बात करें तो इसमें दिया हुआ है दो सौ नब्बे एमएम का petal disc brake with ABS plate के साथ में, बेहतरीन ब्रेकिंग के लिए। फ्रंट में मिलते हैं आपको 37 एम एम के telescopic suspension with halogen indicators. और दोस्तों ये बाइक आती है डुअल चैनल एबीएस के साथ में। और फ्रंट में ये देखिए एबीएस की बैजिंग विथ रिफ्लेक्टर। अगर इसके इंजन की बात करें तो 296 सीसी का fuel injection two cylinder engine आता है, जो कि मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 38.4 BHP at the rate 11,000 RPM पे। मैक्सिमम टॉर्क है इसका 270 mm at the rate ten thousand RPM पे। और टू सिलेंडर के हिसाब से इसमें टोटल हो गए आठ वॉल्व। लिक्विड कूलिंग इंजन आता है इसका और सेल्फ स्टार्ट आता है ये। और ये इसका पीछे का एग्जॉस्ट जो कि मफलर कवर के साथ में आता है। और इसके आगे चलते हैं तो ये पीछे का जो सेटअप है ब्रेकिंग टायर वगैरह का। और रियर का है पेटल डिस्क 220 एम एम का विथ एबीएस। और इसके टायर साइज़ की बात करें तो एक सौ चालीस सत्तर सत्रह का ये पिछले वाला टायर है, जो कि बहुत ही अपने सेगमेंट में बहुत ज़्यादा वाइड माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस बाइक की जो टैंक की कैपेसिटी है वो 17 लीटर की है। साथ में यह है निंजा की बैजिंग। और थोड़ा ऊपर चलते हैं तो स्लिप ऑन हैंडल बार जिस तरीके से, ये इसका चाबी का setup, digital with analogue meter console. और स्विचेस में है ये स्विच है इसका लो एंड हाई बीम का स्विच, इसे थोड़ा नीचे नीचे चलते हैं तो ये इंडिकेटर स्विच एंड नीचे वाला ये ये वाला हॉर्न स्विच। और इसके लेफ्ट हैंड साइड में चलते हैं तो यहाँ पे लगेगी चाबी आपके। और लेफ्ट हैंड साइड में ये जो रेड कलर का आपको दिख रहा है बटन, ये इंजन किल स्विच, इससे नीचे वाला engine start switch, best fit and finish के साथ में। और ये देखिए दोस्तों ये बाइक का लेफ्ट हैंड साइड का व्यू।
और इसके अलावा दोस्तों जो इस बाइक के कुछ स्पेसिफिकेशन है जो मैं आपको पीछे वीडियो में नहीं बता पाया, वो मैं बता देता हूँ और पीछे बताई हुई स्पेक्स को भी एक बार रिपीट कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इंजन डिटेल है इसकी two ninety six C C liquid cooled four stroke parallel twin engine. और फ्यूल सिस्टम में इसका fuel injection thirty two M M into two with dual throttle valve. Cooling में ये लिक्विड कूलिंग। इंजन सीसी है इसका टू नाइन्टी सिक्स सी सी का, मैक्सिमम पावर है thirty nine H P at the rate eleven thousand R P M पे। एंड मैक्सिमम टॉर्क है इसका twenty six point one N M at the rate ten thousand R P M पे। नंबर ऑफ़ सिलेंडर है इसके दो, यानी दो सिलेंडर इसमें। और बी एस सिक्स आती है ये। इग्निशन है डिजिटल इसका। लुब्रिकेंट है force lubricant wet sump with oil cooler. And compression ratio है इसका ten point six point one. Bore है इसका sixty two M M and stroke है इसका forty nine M M. Valve है इसमें D O S C eight valve. Number of gear six, gear box इसका six speed return, six speed and return वाला। क्लच है assistant and slipper clutch. Mileage and top speed की बात करें तो माइलेज का कावासाकी निंजा, कावासाकी जो कंपनी क्लेम करती है twenty five to thirty kilometre per litre. इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करें तो ये बाइक चल जाती है फाइव से सिक्स सेकेंड में टेन टेन किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड पकड़ लेती है और टॉप स्पीड है इसकी one eighty two kilometre per hours, जो कि कावासाकी क्लेम करती है। एंड दोस्तों ब्रेक एंड टायर्स की बात करें तो फ्रंट ब्रेक है इसका single two ninety M M petal disc में डुअल पिस्टन के साथ। और रियर ब्रेक की बात करें तो करें तो यह single two twenty M M petal disc के साथ में डुअल पिस्टन। और ये बाइक आती है डुअल चैनल ए के ए बी एस के साथ में। फ्रंट टायर की बात करें तो फ्रंट टायर का साइज़ है एक सौ दस सत्तर सत्रह एंड रियर टायर का साइज़ है एक सौ चालीस सत्तर सत्रह। फ्रंट व्हील का साइज़ है सत्रह इंच एंड रियर व्हील का साइज़ है सत्रह इंच। व्हील का टाइप है black mag wheels. Tubeless tyre आते हैं इसमें, अलॉय व्हील्स आते हैं।
की फीचर्स एंड कॉम्पिटिटर्स की बात करें तो ब्रेकिंग सिस्टम सिस्टम मैंने बता दिया आपको, डुअल चैनल एबीएस के साथ में आता है, एंटी क्लॉक ब्रेकिंग सिस्टम जिसे बोलते हैं। और सिमिलर बाइक्स में इसके Yamaha F Z R three, Benelli three zero two R. इसके अलावा दोस्तों सस्पेंशन और चेचिस की बात करें तो फ्रंट वाला सस्पेंशन है इसका thirty seven M M telescopic fork, rear suspension है bottom link uni track with gas charged shock and five way adjustable preload monoshock suspension. Frame chassis की बात करें तो ट्यूब डायमंड स्टील का इसका चेसिस है। एग्जॉस्ट मफलर है two two in one exhaust with short style silencer. Front wheel का ट्रेवल है इसका 120 mm एंड रियर व्हील का ट्रेवल है 132 mm। और दोस्तों डायमेंशंस एंड वेट की बात करें तो ओवरऑल लेंथ है इसकी दो हज़ार पंद्रह एम एम ओवरऑल विड्थ है इसकी सात सौ पंद्रह एम एम ओवरऑल हाइट है इसकी ग्यारह सौ दस एम एम इसके अलावा ग्रीन ग्राउंड क्लियरेंस है इसका एक सौ चालीस एम एम सीट हाइट है इसकी सात सौ अस्सी एम एम व्हील बेस है चौदह सौ पाँच एम एम कर्व वेट है इसका वन सेवेंटी नाइन के जी और फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इसकी सेवनटीन लीटर्स। और इंस्ट्रूमेंट कंसोल फीचर्स की बात करें तो स्पीडोमीटर डिजिटल है इसमें, tachometer analogue, trip meter digital, odometer digital, घड़ी है इसमें, एबीएस लाइट है इसमें, फ्यूल गेज डिजिटल है, लो ऑयल इंडिकेटर है और लो बैटरी इंडिकेटर भी है। एंड दोस्तों बैटरी एंड लाइटिंग की बात करें तो पासिंग लाइट है इसके अंदर, बैटरी टाइप है, maintenance free, headlight halogen है, ऑटोमेटिक हेडलैम्प ऑन है, ए एच ओ जिसे बोलते हैं हम। कंफर्ट एंड फीचर्स की बात करें तो इलेक्ट्रिक स्टार्ट है, पिलियन फुटरेस्ट है इसमें, सेटअप सीट यानी स्प्लिट सीट है, इंजन किल स्विच स्विच है इसके अंदर, राइडर फुट पैड है, super sport style aluminium foot pad sir rider के लिए।
इसके अलावा दोस्तों कलर स्कीम की बात करें तो तीन कलर वेरिएंट में आती है गाड़ी। अभी जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये इबोनी कलर, इसके अलावा दूसरा है कैंडी लाइम ग्रीन, एंड दोस्तों थर्ड और लास्ट ग्रीन है इसका, जो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगता है, गुड लुकिंग के साथ आता है, और यह लाइम ग्रीन कलर।
और हमारे यहाँ जयपुर में ninja300 की एक्स showroom प्राइस है तीन लाख सैंतीस हज़ार। इसमें इंश्योरेंस है अट्ठारह हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये का, रजिस्ट्रेशन चार्ज है इसका इकसठ हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये, एच पी एन पंद्रह सौ रुपये और टोटल मिला के ऑन रोड प्राइस पड़ता है इसका चार लाख अट्ठारह हज़ार चार सौ सतहत्तर रुपये। इसके अलावा दोस्तों अगर आप ये बाइक परचेज करना चाहते हैं और अगर आप लोन defaulter है तो उसकी भी फैसिलिटी हमारे यहाँ पर available है लोन defaulters के लिए। financer के नंबर एंड जो ये showroom है इसका जो पूरा Address है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, आप जाके वहाँ पे चेकआउट कर लीजिएगा। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर किए बिना ना जाएं और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon, क्योंकि जब भी मैं इस तरह का कोई नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों के लिए डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो में दी हुई जानकारी कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में ना ज़रूर बताइएगा। जाते हुए एक बार फिर लास्ट में आप लोगों को मेरी ओर से राम राम जी एंड राम राम साहब।